नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी का चीर परीचित दोस्तों पस्थी तो दोस्तों आप सभी की सेवा में कुछ एक महतोपूर्ण जानकारियों को ले करके जिहां दोस्तों बहुत सारे लोगों कोई स्कीन की प्रोब्लेम रहती है तो हम कैसे इस्कीन की प्रोब्लेम से छुटक बिलू नुस्खों को जान लेना अतियन तो जरूरी होता है दोस्तों इसी से रिलेटेड आज का हमारा ये वियो है दोस्तों तोचा की सही देखवाल कैसे करें गर्मियों में अपनी तोचा को चमकदार और स्वस्त बनाया रखने के लिए घर में ही फेस पैक बनाने के लिए आप एक केला लें और उसे अच्छे से मसल लें फिर इसमें एक छोटा चमच मिल्क पाउडर लें और एक बड़ा चमच शहद लें इन तीनों समग्रियों को अच्छी तरह से मिला लें और इसके पास चेहरे को धोकर फेस पैक को चेहरे में अच्छी तरह से लगा कर 20 मिनट के लिए छोड़ दें इसके बाद ठंडे पानी से चेहरे को धोलें इससे चेहरे में निखार आ जाएगा दोस्तों दूसरा फटे हुए होटों का उपचार कैसे करें यदि आपके होट फटते हैं तो इस घरेलू उपाय का प्रयोग करें गुलाब का फूल लें और इसे अच् से मिक्स कर लें और रात में सोने से पहले लगा लें सुबह होने पर धुल लें इसका प्रयोग करने से आपके होट मुलायम और गुलाबी हो जाएंगे दोस्तों तो चा की खुजली से कैसे निजात पाएं तो चा में खुजली होने का कारण तो चा का सूखापन होता है दो रोजाना सोने से पहले मालिश करें इसके प्रयोग से तवचा चमकदार बनेगी और खुजली की समस्या खत्म हो जाएगी दोस्तों मुर्जाए हुए चेहरे का उपचार कैसे करें अगर आपकी इसकिन ड्राई है तो आधा कप कोक लीजिए तीन बड़े चमच हैवी क्रीम ल जाएगा दोस्तों पपीते में प्रचूर मातरा में विटामिन होता है जो कि तवचा को जुर्यों से दूर रखता है नमी योक्त और जमा रखता है इससे तवचा की लचक और आभा लंबी उम्र तक बरकरार रहती है दोस्तों गुलाब जल के साथ पपीते को मैश करके लेकिन इससे सबसे बढ़िया उपाय होता है दोस्तों कि आप इन सारी चीजों को अपने खाने में सामिल करें अगर आपके डाइट कंट्रोल है आप शुद्ध और सात्वी खाना खाते हैं तो आपको इसकी या कोई भी प्रोब्लेम बिमारी नहीं आएगी दोस्तों आप खान पान का अगर दैनिक दिन्चरिया को ठीक कर लेते हैं आप अपने खान पान के हैबिट्स को ठीक कर लेते हैं आप सही चीजों का सेलेक्शन करते हैं यानि कि आप बहुत मसालेदार खाना नहीं खाते हैं बहुत जादा तीखा नहीं खाते हैं बहुत जानते हैं दोस्त डाइट किया है आपके body वजन और आपके उम्र के according आपके diet होनी चाहिए और इसके लिए आपको किसी भी dietitian से आप समपर्क कीजे और अपनी diet chart बनवा लेजे उसके according अगर आप diet लेते हैं तो आपकी skin भी healthy रहेगी आपका शरीर भी healthy रहेगा आपको कई सारी बिमारियों से छुटकारा मिलेगा बिमारियां नहीं होंगे आप स्वस्थ फिल करेंगे दोस्तों तो ये था आज का हमारा व्यो आप सभी के लिए दोस्तों अगली बार हम आप सभी से जुड़ेंगे कुछ एक और महतोपून जानकारियों को लेकर के तब त